आज का पहला प्रश्न है, शिव शंभू की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है? उत्तर इस प्रकार से लिखना है कि लेखक ने शिव शंभू की दो गायों की कहानी के माध्यम से बताया है कि भारत में मनुष्य तो मनुष्य, पशुओं में भी अपने साथ रहने वालों के प्रति लगाव होता है। वे स्वयं को दुख पहुँचाने वाले व्यक्ति के बिछुड़ने पर भी दुखी होते हैं। यहाँ भावनाएँ प्रधान होती हैं। शिव शंभू की मारने वाली गाय के जाने पर दुर्बल गाय ने चारा नहीं खाया। यहाँ बिछुड़ते समय बैर भाव को भुला दिया जाता है। विदाई का समय करुणा उत्पन्न करने वाला होता है। हमारा सेकंड प्रश्न है, आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाकर विच्छेद न करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया। यहाँ किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया गया है? तो यहाँ पर लेखक ने बंगाल के विभाजन की ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया है। लॉर्ड कर्जन दो बार भारत के वायसराय बने। उन्होंने भारत में ब्रिटिश राज की मजबूती के लिए कार्य किया। भारत में राष्ट्रवादी भावनाओं को कुचलने के लिए उसने बंगाल का विभाजन किया। करोड़ों लोगों ने उनसे यह विभाजन रद्द करने के लिए प्रार्थना की, परंतु उन्होंने उनकी एक नहीं सुनी। वे नादिर शाह से आगे निकल गए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विचारिए तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई? कितने ऊँचे होकर आप कितने नीचे गिरे? इसका आशय स्पष्ट करना है। उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे कि यह कथन लेखक द्वारा लॉर्ड कर्जन को संबोधित करते हुए लिखा गया है। उस समय जबकि काउंसिल में मनपसंद सदस्यों की नियुक्ति करवाने के मुद्दे पर लॉर्ड को अपमानित होना पड़ा था, लेकिन याद दिला रहे हैं कि आपको भारत में बादशाह के बराबर सोने की कुर्सी मिली, आपको सबसे ऊँचा ओहदा मिला, आपकी सवारी सबसे ऊँची निकलती थी और कैसी विडंबना है कि आज आप ना इंग्लैंड में मान पा सके, ना ही भारत में उस पद पर रह सके। कहने का तात्पर्य यह है कि जिनका हुक्म बजाने के लिए आप भारतीय जनता का शोषण करते रहे, आज उन्होंने ही आपको ठुकरा दिया। आपका मान सम्मान सब मिट्टी में मिल गया। लेखक चाहता है कि कर्जन सोचकर देखें कि अकारण हमारे हितों को कुचलकर, हमारे देश को काटकर आज उसे क्या हासिल हुआ।